राधे राधे जी, आपका हमारे चैनल पर बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं आप सब? आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि monsoon के सीज़न में आप अपने कपड़ों पर फंगस लगने से कैसे बचा सकते हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। monsoon में अक्सर यह समस्या देखने को मिलती है, जब कपड़ों में फंगस लग जाती है तो इन कपड़ों को पहनने से स्किन पर खुजली और दानों की समस्या होने लगती है। यही नहीं, यह समस्या कभी-कभी इतनी बढ़ जाती है कि इसे ठीक कर पाना मुश्किल हो जाता है। इसलिए खासकर जब भी monsoon में कपड़े पहने तो उन्हें एक बार ज़रूर चेक कर लें कि क्या यह पूरी तरह सूख गए हैं या नहीं। इसके अलावा यह भी देखें कि कपड़ों में फंगस तो नहीं लग रही है। फंगस नम कपड़ों पर आसानी से पनप जाती है, खासकर monsoon के दौरान जब मौसम ज़्यादातर उमस भरा और गर्म होता है, जो फंगस को बढ़ाने में मदद करता है। वहीं अधिक बारिश में अगर आपके कपड़ों में भी फंगस लग रही है तो आप यहाँ बताए गए तरीकों को आजमा सकती हैं। कपड़ों को दिखाएं धूप। कपड़ों में नमी ना रहे इसके लिए कपड़ों को धूप ज़रूर दिखाएं। कई बार बारिश के मौसम में धूप नहीं निकलती है तो कपड़ों को वार्डरोब में तब तक ना रखें जब तक कि धूप की रोशनी ना दिखा लें। अगर आप ड्रायर या फिर प्रेस से कपड़ों को सुखा रही हैं तो एक बार उन्हें धूप ज़रूर दिखाएं। इससे फंगस लगने की समस्या नहीं होगी और कपड़ों से नमी पूरी तरह से चली जाएगी। इससे फंगस ही नहीं बल्कि अन्य बैक्टीरिया से भी छुटकारा मिल जाएगा, साथ ही बदबू भी दूर हो जाएगी। सिलिका जेल का करें उपयोग। लोग सिलिका जेल के पाउच को अपनी अलमारी में या कपड़ों के बीच रखते हैं। सिलिका जेल कपड़ों में मौजूद नमी को सोख लेता है, जिससे फंगस या फिर अन्य तरीके के बैक्टीरिया कपड़ों पर नहीं पनपते। इसके अलावा आप नीम की लकड़ियाँ या फिर पत्तों को कपड़ों के बीच रखें, इससे भी फंगस की समस्या नहीं पैदा होगी। नींबू और नमक का इस्तेमाल। अगर लगातार बारिश की वजह से कपड़ों में फंगस लग गई है तो उसे हटाने के लिए नींबू और नमक का एक घोल तैयार करें। कपड़ों में जहां फंगस लगी है वहां इस मिश्रण को गिराएं और उसे रब करें। थोड़ी देर तक रब करने के बाद इसे नॉर्मल तरीके से साफ कर लें। गर्म पानी से धोएं कपड़े। बारिश के मौसम में जब भी कपड़ों को धोएं उसके लिए गर्म पानी का इस्तेमाल करें। फंगस या फिर अन्य तरीके के बैक्टीरिया को मारने के लिए आप घरेलू तरीका आजमा सकती हैं। इसके अलावा आप चाहें तो सिरके का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। हाफ कप वाइट विनेगर को पानी में मिक्स करें और उसमें कपड़ों को कुछ देर के लिए सोख होने के लिए छोड़ दें। कपड़ों को बैक्टीरिया या फिर फंगस से दूर रखने के लिए विनेगर का इस्तेमाल करने से बदबू भी चली जाती है। सोडियम टेट्राबोरेट या बोरेक्स का इस्तेमाल। यह नेचुरल क्लीनर होता है जो पानी में आसानी से घुल जाता है और कपड़ों से फंगस को साफ कर देता है। इसका उपयोग डिटर्जेंट पाउडर की तरह किया जा सकता है। इस पाउडर को पानी में डाल दें और फिर कपड़ों को डुबाएं। हालांकि कपड़ों को क्लीन करने से पहले एक बार पैकेट पर दिए गए निर्देशों को अच्छी तरह पढ़ लें।
हम आशा करते हैं कि हमारी यह वीडियो आपके लिए मददगार होगी। अगर हमारी वीडियोस आपके लिए मददगार होती हैं तो आप नीचे बने लाल बटन को दबाकर हमारे छोटे से परिवार का हिस्सा बन सकते हैं और उसके बगल में बनी घंटी को भी दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आपको हमारी वीडियोस में कोई कमी महसूस होती है तो हमें कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताएं। धन्यवाद।